हाँ तो दोस्तों, क्या फिर से इस मैच में हमें 200 प्लस का स्कोर इस मैच में देखने को मिल सकता है? मैं ऐसा क्यों बोल रहा हूँ, क्योंकि हम सभी जानते हैं सनराइजर्स हैदराबाद की जो बल्लेबाजी है वो बहुत ज़्यादा कमाल की नजर आती है इस आईपीएल में। वहीं पर अगर मैं सामने वाली टीम की बात करूं लखनऊ सुपर जायंट्स की, फ्रेंड्स मुकाबला खेला जाएगा नेक्स्ट आईपीएल का Sunrises Hyderabad versus Lucknow Super Giants के बीच में। तो वहीं पर लखनऊ सुपर जायंट्स की जो गेंदबाजी है वो बहुत ज़्यादा वीक नजर आती है। अगर सनराइजर्स हैदराबाद की पहले बल्लेबाजी आ गई, काफ़ी टीमें ये देखती है कि भैया जब टॉस होता है, अगर मैं टॉस प्रेडिक्शन की भी बात कर लूँ तो काफ़ी टीमें यही चाहती है अगर मान लो सनराइजर्स हैदराबाद की टीम ने अगर ये टॉस जीता तो पहले बल्लेबाजी करना चाहेगी। वहीं पर अगर पहले टॉस जीता के लखनऊ की टीम ने तो ये टीम पहले बल्लेबाजी करना चाहेगी, क्योंकि यही चलता आ रहा है अभी तक हमने देखा। क्योंकि जैसे ही आपने सनराइजर्स हैदराबाद को अगर टॉस लखनऊ ने जीता और हैदराबाद को आमंत्रण दिया है कि भैया आप पहले बल्लेबाजी कीजिए तो तूफान आ सकता है, मतलब पहले बल्लेबाजी अगर सनराइजर्स हैदराबाद की आ गई तो मैं तो मान के चल रहा हूँ ईजिली 200 220 प्लस स्कोर यहां पर हमें देखने को मिल सकता है। फ्रेंड्स मुकाबला राजीव गांधी स्टेडियम हैदराबाद के ग्राउंड पर खेला जाएगा 8 मई को शाम को 7:30 बजे से। तो एक बार पिच रिपोर्ट भी देख लेते हैं, क्या यहां पर इस ग्राउंड पर उतना स्कोर बन सकता है, क्योंकि सिर्फ खिलाड़ी को देखकर ही हम अंदाजा नहीं लगा सकते, पिच रिपोर्ट बहुत जरूरी होता है। फ्रेंड्स टेलीग्राम पर आप जरूर जुड़ जाना फाइनल टीम के लिए, टेलीग्राम की लिंक मैंने वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दी है, फ्री एंट्री भी मिल जाएगी, वो भी आप ज्वाइन कर लीजिएगा टेलीग्राम पर। तो चलिए सबसे पहले राजीव गांधी स्टेडियम जो है यहाँ के पिच रिपोर्ट के बारे में जान लेते हैं और क्या सही में दो सौ प्लस स्कोर बन सकता है वो भी हम यहाँ पर एक बार प्रेडिक्शन करेंगे। तो आप देखोगे टोटल अभी तक यहां पर 75 मुकाबले खेले गए, उसमें 35 मुकाबले जीते हैं पहले बल्लेबाजी करने वाली टीम ने और बाद में बल्लेबाजी करने वाली टीम ने उनचालीस मुकाबले जीते। हालांकि इस चीज़ का यहाँ पर ज़्यादा रोल नहीं रहने वाला है, क्योंकि मुझे पता है, मुझे पता है मतलब अंदर से फीलिंग आ रही है कि सनराइजर्स हैदराबाद ने टॉस जीता तो पहले बल्लेबाजी करेगी और लखनऊ ने पहले टॉस जीता तो लखनऊ पहले बल्लेबाजी करेगी, ऐसा मुझे लग रहा है। डेढ़ सौ से कम रन यहाँ पर पैंतीस बार देखने को मिले हैं, डेढ़ सौ से एक सौ उनसत्तर के बीच में ग्यारह बार, एक सौ सत्तर से एक सौ नब्बे के बीच में बारह बार और एक सौ नब्बे से ऊपर सत्रह बार स्कोर देखने को मिला। इसे देखने से तो पता चलता है कि एक बैलेंस विकेट है, लेकिन रिसेंटली आप देखो दो सौ एक, दो सौ, दो सौ छः, एक सौ इकहत्तर, एक सौ पैंसठ, एक सौ छियासठ, दो सौ सतहत्तर और दो सौ छियालीस, तो क्लियरली हमें देखने को मिल रहा है 200 प्लस का स्कोर देखने को मिल सकता है। ऊपर से लखनऊ की गेंदबाजी बहुत ज़्यादा वीक है, तो भैया ये एक बार फिर से हमें 200 प्लस का स्कोर देखने को मिल सकता है अगर हैदराबाद की पहले बल्लेबाजी होती है तो। पेसर ने पिछले आठ मुकाबलों में पचपन विकेट निकाले हैं, जबकि स्पिनरों ने इकतीस विकेट निकाले हैं। एक सौ साठ से एक सौ अस्सी के बीच का यहाँ का एवरेज स्कोर रहता है। दो सौ सतहत्तर हाईएस्ट बना है, वहीं पर लोवेस्ट यहाँ पर अस्सी रन का बना है। अब मैं बात कर लेता हूं यहाँ से रिसेंट हमने जो देखा है यहाँ पर दो सौ एक, दो सौ रन जिसमें पेसर ने दस विकेट निकाले, स्पिनरों का खाता भी नहीं खुला था। फिर एक सौ पैंसठ, एक सौ छियासठ वाले मैच में पांच विकेट पेसर ने, चार विकेट स्पिनरों ने। दो सौ सतहत्तर, दो सौ छियालीस वाले में छह विकेट पेसर ने, दो विकेट स्पिनरों ने। दो सौ छह, एक सौ छिहत्तर वाले में नौ विकेट पेसर ने, छह विकेट स्पिनरों ने। मतलब पेसर्स का यहां पर बोलबाला रहा है। अब आप देख सकते हो लास्ट के आठ मुकाबलों में अगर आप यहीं से काउंटिंग करो, आप यहीं से अगर एक बार चेक करो तो सामने देखने से पता चलता है कि 14 wicket right arm fast medium ने निकाले हैं, 10 विकेट राइट आर्म फास्ट ने निकाले हैं, राइट आर्म मीडियम ने 13 wicket, left arm fast, left arm fast medium ने 18 विकेट। तो स्पिनरों के लिए उतना अच्छी मदद यहाँ पर नहीं है, ये आप चेक कर सकते हैं। बात कर लेते हैं यहाँ से हेड टू हेड मुकाबलों के बारे में। दोनों टीमों के बीच में तीन मुकाबले खेले गए, लेकिन रिकॉर्ड टोटली उल्टा उल्टा है। तीन में से तीनों मुकाबले लखनऊ की टीम ने जीते हैं। Sunrises Hydrabad अपने पिछले पांच मुकाबलों में दो मुकाबले जीत कर आ रही है, जबकि लखनऊ तीन मुकाबले जीत कर आ रही है। ये चीज़ भी नोट कर कीजिएगा। बात कर लेते हैं यहाँ से हम पॉसिबल प्लेइंग इलेवन के बारे में। तो इनके पास अभिषेक शर्मा, ट्रेविस हेड, पांच ओवर अगर ये टिक गए, पहले बल्लेबाजी हुई तो मैं मान के चल रहा हूँ 50 प्लस स्कोर देखने को मिल सकता है। फिर मयंक अग्रवाल हो सकता है इन्हें बाहर कर दिया जाए इस मैच में, पॉसिबिलिटी है। फिर Heinrich Klaasen, Nitish Reddy, Abdul Samad, Shahbaz Ahmed, Marco Jansen, Pat Cummins, T Natarajan और भुवनेश्वर कुमार। काफ़ी अच्छी टीम हमें नजर आती है यहाँ पर हैदराबाद की। इंपैक्ट प्लेयर में कौन प्लेयर खेल सकता है? तो भैया इंपैक्ट प्लेयर में ऑप्शन बहुत सारे हैं, जैसे मयंक मार्कंडे भी हैं, जयदेव उनादकट भी हैं, किसे मौका मिलता है ये देखने वाली बात होती है। बात कर लेते हैं यहाँ से अभिषेक शर्मा के बारे में, जो अभी तक 11 मैचों में 326 रन बनाकर आ रहे हैं और पिछले तीन मुकाबलों में 11, 12 और 13 थोड़ी सी फॉर्म इनकी डगमगाई है रिसेंट मुकाबलों में। लेकिन ट्रेविस हेड की फॉर्म उतनी अच्छी नजर आती है, 48 और अट्ठावन रन की पारी रिसेंटली के लिए 10 मैचों में चौवालीस की एवरेज से चार सौ चौवालीस रन बनाकर आ रहे हैं। मयंक अग्रवाल को अब आप देखोगे यहाँ से चार मैच में चौंसठ रन इन्होंने बनाए हैं इस आईपीएल में, आ, काफ़ी बार इंपैक्ट प्लेयर के तौर पर खेले हैं। फिर यहाँ से हम बात कर लेते हैं हेनरिच क्लासेन के बारे में, ये रिसेंट रिकॉर्ड वगैरह में लिखे, हेनरिच क्लासेन हम देख लेते हैं दो बयालीस बीस सात पंद्रह, उतनी अच्छी लाइन नहीं है हेनरिच क्लासेन की। ग्यारह मैचों में तीन सौ उनचालीस रन बनाकर आ रहे हैं बयालीस की एवरेज से। नीतीश रेड्डी का काम बहुत अच्छा रहा है इस आईपीएल में। अब आप देखोगे आठ मैचों में तीन विकेट तो लिए हैं, लेकिन दो सौ उनचालीस रन भी इन्होंने बनाए। लास्ट में विकेट नहीं मिला, हालांकि आप देखोगे विकेट इनको तीन मैचों में नहीं मिले लास्ट के, लेकिन बीस रन, छिहत्तर रन, पंद्रह रन की पारी, उससे पहले तेरह, सैंतीस और दो विकेट, मतलब इनको लो तो भी दिक्कत, ना लो तो भी दिक्कत, वो वाली बात है। इस बात को नोट कर कर चलिएगा। लेकिन रिसेंटली हमने देखा है ज़्यादा गेंदबाजी ये कर रहे हैं। अब्दुल समद ग्यारह मैचों में एक सौ इक्यावन रन, बाईस की एवरेज से, टॉप ऑर्डर अच्छा खेल रहा है इनका। फिर हम बात करें शाहबाज अहमद के बारे में, कह सकता हूं कि उतनी अच्छी लाइन नहीं दिखी है पिछले तीन से चार मुकाबलों में। हो उसका रीज़न ये भी है कि टॉप ऑर्डर अच्छा खेल रहा है और इन्हें गेंदबाजी में थोड़ा कम मौका मिल रहा है। मार्को जेनसन अभी तक तीन मुकाबले खेले हैं, एक विकेट लिया है अठारह की एवरेज से। दोस्तों का नोट्स एक चीज़ मैं आपको बता दूं, इंपैक्ट प्लेयर का भी मैंने काउंट कर रखा है, इसमें कहीं कंफ्यूज मत हो जाइएगा आप। pat cummins की मैं बात करूं, 11 मैचों में 13 विकेट यहां पर निकाल कर आ रहे हैं इस आईपीएल में, एक विकेट, दो विकेट, जीरो विकेट, एक विकेट, लेकिन बल्लेबाजी बेहतरीन कर रहे हैं। pat cummins बल्लेबाजी भी आ रही है और उसमें काम अच्छा कर रहे हैं pat cummins. टी नटराजन नौ मैचों में पंद्रह विकेट निकाल कर आ रहे हैं। वहीं पर भुवनेश्वर कुमार ने भी रिसेंटली अच्छा काम किया है, एक विकेट, तीन विकेट, एक विकेट, ग्यारह मैचों में नौ विकेट निकाल कर आ रहे हैं। सनवीर सिंह हो सकता है इंपैक्ट प्लेयर के तौर पर इस मैच में खेले, ये भी चीज़ आप नोट कर कर चलिएगा।
बात कर लेते हैं यहाँ से हम स्टार्टिंग लास्ट ओवर गेंदबाजों के बारे में। तो आप देखोगे भुवनेश्वर कुमार, मार्को जेनसन और pat cummins स्टार्टिंग के ओवरों में गेंदबाजी करते हुए नजर आ सकते हैं। लास्ट के ओवरों में Shahbaz Ahmed, T Natarajan, Pat Cummins, Nitish Reddy और मार्को जेनसन गेंदबाजी करते हुए नजर आ सकते हैं। कुछ प्लेयर मैचअप से आप आपके हिसाब से देख लीजिएगा, क्योंकि काफ़ी बार प्लेयर आमने सामने नहीं हुए, सिर्फ लिमिटेड टाइम ही हुए, तो ज़्यादा मैंने यहाँ पर नहीं लिखा है। बात कर लेते हैं लखनऊ की टीम से। आ, अर्शिन कुलकर्णी है, KL Rahul, Marcus Stoinis, Deepak Hooda, Nicholas Pooran, Ayush Badoni, Ashton Turner, Krunal Pandya, Ravi Bishnoi, Naveen ul Haq और मोहसिन खान। ना तो बल्लेबाजी अच्छी नजर आ रही है, ना ही इनकी गेंदबाजी अच्छी नजर आ रही है। बड़े नाम जरूर हैं, केएल राहुल है, मार्कस स्टोइनिस है, निकोलस पूरन है, लेकिन काम उस लेवल का नजर नहीं आ रहा है। लेकिन हाँ, देख सकते हो टीम में बल्लेबाजी, हम कहते हैं टी ट्वेंटी के मैच एक प्लेयर भी चल जाए तो भी अच्छी बात होती है, वो वाली चीज़ यहाँ पर हमें नजर आती है। बात कर लेते हैं इंपैक्ट प्लेयर में कौन सा प्लेयर खेल सकता है। तो इंपैक्ट प्लेयर में हाई चांस तो भैया यश ठाकुर के मुझे नजर आते हैं कि इंपैक्ट प्लेयर में इन्हें मौका मिल सकता है। अर्शिन कुलकर्णी ने अभी तक दो ही मुकाबले खेले हैं, नौ रन बनाए हैं। केएल राहुल ने 11 मुकाबलों में 431 रन बनाए, लास्ट में 25, 28, 76, 16 और बयासी। ये रिसेंटली आप देखो कुछ इस प्रकार रन बनाकर आ रहे हैं। फिर हम बात कर लेते हैं यहाँ से दीपक हुड्डा के बारे में। दीपक हुड्डा ने आठ मैचों में सिर्फ 134 रन बनाए हैं। मार्कस स्टोइनिस एकमात्र बंदा ऐसा है जिस पर मैं कह सकता हूँ भरोसा किया जा सकता है इस टीम में फिलहाल के लिए। रिसेंट फॉर्म को देखते हुए 36 रन, बासठ रन, एक विकेट, एक विकेट, 124 रन, आठ रन, एक विकेट, ग्यारह मैचों में चार विकेट निकाले हैं और तीन सौ बावन रन बनाकर आ रहे हैं। निकोलस पूरन, निकोलस पूरन की अगर मैं बात करूं तो भैया ग्यारह मैचों में तीन सौ पंद्रह रन बनाए। रिसेंट फॉर्म ठीक ठाक नहीं है, लेकिन उससे पहले इन्होंने काम अच्छा किया था, स्टार्टिंग अच्छी की थी। आयुष बडोनी ग्यारह मैचों में एक सौ बावन रन बनाकर आ रहे हैं, फॉर्म तो इनकी कोई खास नजर आती नहीं है। ऑस्टन टर्नर को मौका दिया गया है लेकिन उस मौके पर खरे नहीं उतरे, दो मैचों में सिर्फ 21 रन है इनके। कुणाल पांड्या पूरी तरह से फ्लॉप ही कहूंगा मैं। कुणाल ग्यारह मैचों में सिर्फ 79 रन है और पांच विकेट, हालांकि पांच विकेट भी कोई बड़ा नंबर नहीं है। रवि बिश्नोई कोई बड़े विकेट नजर नहीं आए हैं पिछले पांच मुकाबलों में, ग्यारह मैचों में सिर्फ सात विकेट हैं। नवीन उल हक ने कोशिश की है, लास्ट मैच में तीन विकेट लिए, उससे पहले एक, एक, एक और दो विकेट, और सामने बल्लेबाजी बहुत दमदार है। सात मैचों में हालांकि दस विकेट निकाल कर आ रहे हैं, नवीन उल हक ने अच्छा काम किया है। मोहसिन खान आठ मैचों में नौ विकेट निकाल कर आ रहे हैं। वहीं पर यश ठाकुर नौ मैचों में ग्यारह विकेट, मतलब इनको विकेट मिल रहा है, चाहे एक ही विकेट क्यों ना मिले, लेकिन यश ठाकुर को विकेट मिल रहा है। बात कर लेते हैं यहाँ से हम स्टार्टिंग के ओवरों में गेंदबाजी कौन कर सकता है। तो स्टार्टिंग के ओवरों में मार्कस स्टोइनिस, मोहसिन खान, नवीन उल हक और यश ठाकुर गेंदबाजी करते हुए नजर आ सकते हैं। लास्ट के ओवरों में नवीन उल हक, रवि बिश्नोई, यश ठाकुर और मोहसिन खान गेंदबाजी करते हुए नजर आ सकते हैं। बात कर लेता हूं यहाँ से कुछ प्लेयर मैचअप्स के बारे में तो आप देखोगे कोई प्लेयर मैचअप्स मुझे दमदार नजर नहीं आ रहे, तो मैं ज़्यादा हाईलाइट नहीं कर रहा हूँ, आपके हिसाब से आप चेक कर लीजिएगा। फ्रेंड्स टेलीग्राम पर जरूर फॉलो कीजिए क्योंकि फाइनल टीम में टेलीग्राम पर देता हूँ, मेरी विनिंग में टेलीग्राम पर दिखाता हूँ। फ्री है टेलीग्राम आप सभी के लिए, फ्री एंट्री रोजाना मिलती है। लिंक वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में, जल्दी से फॉलो कर लीजिएगा। चलिए बात करते हैं मेरी टीम के बारे में। सबसे पहले हम बात कर लेते हैं स्मॉल लीग टीम के बारे में, उसके बाद मैं आपको दूंगा ग्रैंड लीग की टीम, एक और कॉम्बिनेशन मैं आपको बताने वाला हूँ। सबसे पहले विकेट कीपर सेक्शन की बात करें, केएल राहुल, निकोलस पूरन दोनों ही बेहतरीन बल्लेबाज हैं यहाँ पर लखनऊ के, और हेनरिच क्लासेन, तीनों बेहतरीन बल्लेबाज मेरी टीम में आ जाते हैं। दो मैंने बल्लेबाज लिए हैं जिसमें ट्रेविस हेड को मैंने लिया है और यहाँ से मैंने अभिषेक शर्मा को लिया है। मयंक अग्रवाल खेलते हैं तो ट्राई कर सकते हो ग्रैंड लीग में, बाकी तो कोई खास नाम नजर नहीं आता। तीन मैंने ऑलराउंडर लिए हैं, मार्कस स्टोइनिस, नीतीश रेड्डी और यहाँ पर मैंने लिया है मार्को जेनसन को। तीन ही मेरी टीम में आ जाते हैं गेंदबाज, pat cummins, टी नटराजन और यहाँ से मैंने लिया है भुवनेश्वर कुमार को। आप चाहें लखनऊ के फेवर में थोड़ी टीम बना रहे हो तो नवीन उल हक और मोहसिन खान को ले सकते हो, यहाँ तक कि रवि बिश्नोई का भी बहुत अच्छा ऑप्शन है। फिर यहाँ पर यश ठाकुर का भी ऑप्शन है, ऑप्शन आपको बहुत सारे देखने को मिलेंगे। कप्तान जो मेरे होंगे वो होंगे ट्रेविस हेड, उप कप्तान मेरे होंगे वो होंगे मार्कस स्टोइनिस। तो चलिए टीम का प्रीव्यू देखते हैं, उसमें उसके बाद ग्रैंड लीग टीम का कॉम्बिनेशन देखते हैं। तो दोस्तों पहले जो आप टीम देख रहे हो मेरी स्मॉल लीग की टीम है, नेक्स्ट टीम आप देखोगे वो मेरी ग्रैंड लीग टीम के कॉम्बिनेशन और ग्रैंड लीग पिक्स होंगे। तो चलिए बात करते हैं टीम के बारे में। KL Rahul, Travis Head, Marcus Stoinis, Pat Cummins, Heinrich Klaasen, Nitish Reddy, T Natarajan, Nicholas Pooran, Abhishek Sharma, Marco Jansen और भुवनेश्वर कुमार। कप्तान जो मेरे होंगे वो होंगे ट्रेविस हेड, उप कप्तान मेरे होंगे वो होंगे मार्कस स्टोइनिस। आप चाहें तो केएल राहुल, हेनरिच क्लासन इन दोनों को भी कप्तान उप कप्तान बना सकते हो या टीम वाइज भी बनाकर चल सकते हो कप्तान उप कप्तान। तो चलिए बात करते हैं, ये तो स्मॉल लीग की टीम हो गई, अब ग्रैंड लीग पिक्स देख लेते हैं। तो दोस्तों स्मॉल लीग की टीम तो जैसा कि मैंने आपको दे ही दी है, अब मैं बात करूंगा एक और कॉम्बिनेशन के बारे में जो कि आप ग्रैंड लीग में ट्राई कर सकते हैं। उससे पहले ग्रैंड लीग पिक देख लेते हैं। Sunrises Hydrabad की टीम से अगर मैं बात करूं तो भैया आप देखोगे भुवनेश्वर कुमार बहुत कम लोगों की टीम में, अगर Sunrises Hydrabad की पहले बल्लेबाजी होती है और वहीं पर अगर Sunrises Hyderabad 200 220 प्लस करती है तो भुवनेश्वर कुमार के विकेट मिलने के चांसेस हाई हो जाते हैं। फिर शाहबाज अहमद और यहाँ से मयंक अग्रवाल, मयंक अग्रवाल टॉप ऑर्डर पर बल्लेबाजी करते हैं और शाहबाज अहमद को अगर स्पिन ज़्यादा चलती है तो शाहबाज अहमद को लाया जा सकता है। तो कहने का मतलब तीनों शानदार प्लेयर है, बड़े प्लेयर है, तो इन्हें आप ग्रैंड लीग में जरूर ट्राई कीजिएगा। अगर Sunrises Hydrabad के फेवर में टीम बना रहे हो, लखनऊ के फेवर में टीम बना रहे हो, तो अगर टॉप ऑर्डर जल्दी गिरता है तो दीपक हुड्डा और ऑस्टन टर्नर बड़ी हिटिंग में तब्दील कर सकते हैं। बहुत अच्छा हिटर है ऑस्टन टर्नर और रवि बिश्नोई, जैसा कि मैंने आपको कहा स्पिन अगर जल्दी अच्छी चलती है तो रवि बिश्नोई को अच्छे खासे विकेट मिल सकते हैं। बहुत अच्छा गेंदबाज है लेकिन लोग कम लेकर चल रहे हैं। स्मॉल लीग में कप्तान उप कप्तान के तीन अच्छे ऑप्शन है, ट्रेविस हेड, मार्कस स्टोइनिस और केएल राहुल। टीम देख लेते हैं जो कि एक और कॉम्बिनेशन है, स्मॉल लीग का कॉम्बिनेशन पहले बता दिया मैंने। तो KL Rahul, Heinrich Klaasen, Nicholas Pooran, Travis Head, Abhishek Sharma, Marcus स्टोइनिस, के नीतीश रेड्डी, pat cummins और नटराजन, ये तो ऑलमोस्ट सारे लोगों की टीम, अमूमन लोगों की टीम में, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों की टीम में होंगे। यहाँ पर डिफरेंशियल पिक होगी मेरी नवीन उल हक और यहाँ पर मोहसिन खान। तो एक अच्छी टीम नजर आ रही है। कप्तान ट्रेविस हेड होंगे, उप कप्तान मेरे स्टोइनिस होंगे। आप चेंज करना चाहो तो केएल राहुल टीम वाइज भी आप बना सकते हो, जैसा कि Stoinis, KL Rahul, Travis Head, Heinrich Klaasen, इस तरह से भी आप कप्तान उप कप्तान में बदलाव कर सकते हैं। फाइनल टीम के लिए टेलीग्राम पर फॉलो कीजिए, लिंक वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में। Thank you very much.